हेलो, नमस्ते, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं News18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। आज हम बात करने वाले हैं PM svanidhi की। वो ऐसा तबका जो सीधा आपकी जिंदगी से जुड़ा है, वो रोजमर्रा की जरूरत का सामान सीधे आप तक पहुंचाता है। आपको सिर्फ अपने दरवाजे तक जाना है, मोलभाव करना है और सामान खरीदना है, या फिर थोड़ी सी वॉक करके पास के चौक चौराहे और मार्केट तक जाना है। आज बात स्ट्रीट वेंडर्स की हो रही है, जिनकी अहमियत और जरूरत हर किसी को पता है। तकलीफ की बात यह है कि इन पर छोटी इन पर हर छोटी बड़ी घटना का सीधा असर पड़ता है, फिर चाहे वो दो देशों का युद्ध हो या किसी तरह का बंद या हड़ताल। इस तरह की कोई भी गतिविधि इनके व्यापार पर सीधा असर डालती है, रोजी रोटी पर सीधा असर डालती है। स्ट्रीट वेंडर्स के लिए रोज कुआं खोदना, रोज पानी पीना जैसी स्थिति होती है। इस पर अगर कोई कोविड-19 जैसी महामारी आ जाए तो जीवन पर ही ब्रेक लग जाए। लेकिन ऐसे लोगों के लिए उम्मीद की किरण का नाम है मोदी सरकार की स्वनिधि योजना। News18 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हम आपको इसमें पूरी जानकारी देंगे, आखिर ये योजना है क्या। हाउसिंग और अर्बन मिनिस्ट्री की इस महती योजना का नाम है pm svanidhi yojana. 1 जून 2020 को प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि यानी pm svanidhi yojana उनके द्वारा शुरू की गई थी। इस योजना का उद्देश्य स्ट्रीट वेंडरों को कोविड-19 महामारी में बुरी तरह प्रभावित हो चुके उनके व्यवसायों को फिर से शुरू करने के लिए बिना किसी गारंटी के कार्यशील पूंजी ऋण यानी रनिंग कैपिटल की सुविधा प्रदान करना है, जिसके जरिए एक साल के लिए बिना किसी गारंटी के 10,000 की मदद दी, दी जाती है। जब इसका समय पर सही तरीके से रिपेमेंट होता रहता है तो 20,000 रुपए तक का कर्ज आप ले सकते हैं। इस योजना में कर्ज की लिमिट 50,000 तक की गई है। हर साल 7% की दर से ब्याज सब्सिडी के माध्यम से नियमित पुनर्भुगतान को प्रोत्साहित करना। इसके अलावा हर साल 1200 रुपए तक कैशबैक भी मिल सकता है। ये कैशबैक एक तरह का इनाम है अगर आप लेन देन डिजिटल माध्यम से करते हैं। हालांकि जब इस योजना की शुरुआत की गई थी तब 10,000 रुपए तक के कार्यशील पूंजी ऋण प्रदान करने की योजना थी। धीरे-धीरे लोगों की जरूरत और रिपेमेंट को देखते हुए 20,000 तक का दूसरा कर्ज 9 अप्रैल 2021 और फिर 50,000 तक का तीसरा कर्ज 1 जून 2022 से दिया जाने लगा।
मंत्रालय मंत्रालय ने हाल ही में कैशबैक योजना में बदलाव किया है, जो 1 फरवरी 2023 से लागू कर दी गई। इसके तहत हर डिजिटल लेन देन पर एक रुपए का कैशबैक मिलेगा। हालांकि एक महीने में अधिकतम रिवॉर्ड सौ रुपए रहेगा, यानी सालाना ये पड़ेगा बारह सौ रुपए। अब बात पात्रता की तो योजना के तहत जो एलिजिबल स्ट्रीट वेंडर्स होंगे उनकी पहचान और नए आवेदन की प्रक्रिया राज्य की जिम्मेदारी है। लाभार्थियों की संख्या बढ़ाने के लिए मंत्रालय कई पहल भी कर रहा है, जिनमें अन्य बातों के साथ साथ राज्य, केंद्र शासित प्रदेशों, ऋण देने वाले संस्थानों के साथ लगातार समीक्षा बैठकें आयोजित करना, रेडियो जिंगल, टेलीविजन विज्ञापन और समाचार पत्रों में विज्ञापन के जरिए समय-समय पर जागरूकता अभियान चलाना भी शामिल है। योजना का लाभ उठाने के लिए वेंडर्स तक पहुंच और लाभ के प्रसार के लिए राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों को नियमित रूप से स्थानीय भाषाओं में सूचना, शिक्षा, संचार सामान भी दिया गया है। अब जरा ये समझिए कि सरकार का खास फोकस इस योजना पर क्यों और कैसे है। सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के मंत्र के साथ साथ सबका प्रयास को मिलकर सरकार चल रही है। अंतरिम बजट 2024-25 में भी इसकी छाप देखने को मिलती है। PM modi हर मंच से ये साफ कर चुके हैं कि उनके लिए सिर्फ चार जातियां हैं, यानी उनका खास फोकस गरीब, महिलाएं, युवा और किसान। प्रधानमंत्री ये नारा भी देते हैं, गरीब कल्याण देश का कल्याण। वित्त मंत्री ने आंकड़े गिनाते हुए बताया था कि पिछले 10 साल में सरकार 25 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर लाने का लक्ष्य हासिल कर चुकी है। और अगर सिर्फ pm svanidhi की बात की जाए तो 78 लाख फेरी वालों को कर्ज दिया जा चुका है, जबकि दो लाख तीस हजार से ज्यादा ऐसे हैं जिन्होंने इसी योजना से तीसरी बार अपने लिए लोन का जुगाड़ किया है। अगर 17 जुलाई 2024 तक के आंकड़ों पर नजर डालें तो pm svanidhi yojana ने देश भर में पैंसठ लाख से ज्यादा स्ट्रीट वेंडर्स को फायदा पहुंचाया और इन्हें ग्यारह लाख छह सौ अस्सी करोड़ रुपए से ज्यादा का लोन भी बांटा जा चुका है। योजना के लिए जो दस्तावेज जरूरी हैं उनमें Aadhaar card, PAN card, bank account विवरण, इनकम प्रूफ और निवास प्रमाण पत्र, अपना खुद का मोबाइल नंबर जो चल रहा हो, एक पासपोर्ट साइज फोटो अनिवार्य है। एक और खास बात कि आवेदकों के पास सर्वे करवाकर नगर निगम द्वारा दिया जाने वाला विक्रय प्रमाण पत्र यानी सीओवी प्राप्त करना होगा और आवेदक को भारत का स्थायी निवासी होना चाहिए। अगर आपने अब तक पात्र होते हुए भी इस योजना का लाभ नहीं उठाया है तो आपको इस प्रोसेस को फॉलो जरूर करना होगा। किसी भी नजदीकी सरकारी बैंक में जाएं, वहां से प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना का आवेदन पत्र प्राप्त करें, फॉर्म में आवश्यक जानकारी भरें और दस्तावेज संलग्न करें। फॉर्म और दस्तावेज जमा करने के बाद आपकी जानकारी सत्यापित की जाएगी। सत्यापन के बाद आपके बैंक खाते में ऋण की राशि ट्रांसफर कर दी जाएगी।
इसके अलावा ऑनलाइन में इसके लिए आवेदन दिया जा सकता है, जो बहुत आसान है। सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट पर आना होगा। होम पेज पर आने के बाद आपको अलग-अलग ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें जैसे अप्लाई लोन फिफ्टी के पचास हजार का अप्लाई लोन का ऑप्शन आएगा। आपको किसी एक पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने नया पेज खुलेगा, जहां आगे बढ़ने से पहले अपना मोबाइल नंबर दर्ज करना होगा और गेट ओटीपी लिखकर आएगा, उस पर क्लिक करना होगा। दिए गए नंबर पर ओटीपी मिलेगा, उसे दर्ज करिए। इसके बाद आपके सामने आवेदन फॉर्म खुलेगा, जिसे बहुत ध्यान से भरना है। इसके बाद सभी दस्तावेजों को स्कैन करके अपलोड करना होगा। आखिर में सबमिट के विकल्प पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद अब आपको आवेदन फॉर्म का प्रिंट निकालकर अपने पास सुरक्षित रख लेना होगा, जैसे रसीद। तो अब इंतजार मत कीजिए और इस महती योजना का हिस्सा बनकर अपने और राष्ट्र के निर्माण में अपना योगदान दीजिए। बस एक बात का ध्यान रखना है कि कर्ज लेने के बाद उससे निश्चित समय और किश्तों में जरूर चुकाएं, ताकि आपका रिकॉर्ड सही बना रहे। फिलहाल इतना ही, आगे एक और माइलस्टोन योजना के साथ आपसे फिर मिलेंगे।